हरे कृष्णा दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों 19 तारीख को शरद पूर्णिमा है और शरद पूर्णिमा को मैं आज खास उपाय आपको बताने वाली हूँ, क्योंकि शरद पूर्णिमा साल में एक बार आती है। शरद पूर्णिमा का बहुत महत्व है। शरद पूर्णिमा की रात को अगर आप एक घंटे या दो घंटे, आधे घंटे, जितनी देर भी आप ज़्यादा से ज़्यादा बैठ सकते हैं बैठना चाहिए, क्योंकि चांदनी रात में शरद पूर्णिमा की उनकी किरणें, चाँद की किरणें बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती हैं, पॉजिटिविटी से भरी होती हैं, ऊर्जा बिल्कुल अलग होती है, धरती पूरी प्रकाशित होती है दोस्तों। और तो साल में एक बार आती है शरद पूर्णिमा, तो इसका आपको ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए, लाभ लेना चाहिए और ये आपके लिए भी बहुत ही अच्छा है। चांदनी रात में अगर आप सुई में धागा डालते हैं तो आपके आंखों की रोशनी बहुत बढ़ती है। अगर आप खीर बना करके रखते हैं पूरी रात, आप खीर बना करके नेट के कपड़े से आप उसको ढक दीजिए ताकि कोई कीड़े मकोड़े ना जाएं या कोई गंदगी ना जाए, तो आप उसको पूरी रात ढक दीजिए और वो उस खीर का सुबह आप सबको प्रसाद बांटिए। कहते हैं कि किरणें इतनी ज़्यादा पावरफुल होती हैं, पॉजिटिविटी से भरी होती हैं, तो उनमें भी पॉजिटिविटी और पावर आ जाएगी जो आप प्रसाद बांटेंगे। वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्रसाद होगा जो खीर का प्रसाद आप सबको बांटेंगे। आप अपने घर में भी अगर औरों को भी बांटते हैं तो भी ठीक है। उसके बाद सुई में धागा मैंने आपको बताया कि उससे आंखों की रोशनी आपकी ज़रूर अच्छी होगी। शरद पूर्णिमा से स्टार्ट करके आप हर पूर्णमासी वाले दिन भी ये उपाय करते हैं तो भी आपको बहुत ज़्यादा इसका लाभ मिलेगा। अब जो मैं धन की वृद्धि के लिए आपको शरद पूर्णिमा का ये खास अचूक उपाय बताने वाली हूँ दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा उपाय है। अगर आप इस उपाय को करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके धन में बढ़ोतरी भी होगी, धन के नए रास्ते खुलेंगे और बरकत बढ़ेगी। दोस्तों आपको करना क्या है ये मैं आपको बताती हूँ। और आप चैनल पे नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हमारे जो छोटे-छोटे उपाय हैं, बहुत इफेक्टिव उपाय हैं, वो आप तक पहुँचते रहें। अब आपको करना क्या है दोस्तों, आपको एक पीपल का पत्ता तोड़ के रख लेना है। रात में नहीं तोड़ना है, शाम को नहीं तोड़ना है, आपको वो पीपल का पत्ता पहले से ही तोड़ के रख लेना है। और उस पीपल के पत्ते पे आपको एक का, पाँच का, दस का, आप दो तीन जितने भी सिक्के आप रखना चाहें आप रख सकते हैं। और वो शरद पूर्णिमा की रात को आप वहीं पर रख दीजिए, चांदनी रात के नीचे। उसके बाद आप पूरी रात वो पत्ता और वो सिक्के रखे रहने दीजिए। आप सुबह उठ करके उन्हीं पैसों को आप या तो अपने पर्स में रख लीजिए या फिर तिजोरी में रख दीजिए। पीपल का पत्ता अगर आप साथ में रखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, जब वो मुरझा जाए उसके बाद या तो आप पौधे में डाल दीजिए, क्योंकि आप कहीं पर जाएंगे प्रवाह करना चाहिए वैसे तो, तो किसी के पास इतना आजकल समय नहीं होता कि वो गंग यमुना जी में जाए या गंगा जी में जाए।
तो अगर पीपल का पत्ता सूख जाए, वैसे तो तिजोरी में रखा भी रहे, सूखा भी रखा रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं, अगर आप सूख जाए तो आप उसको किसी पौधे में डाल दीजिए और वो सिक्के आप अपनी पर्स में या तिजोरी में रखे रहने दीजिए। उन पैसों को आपको खर्च नहीं करना है दोस्तों। आप देखेंगे इस उपाय से आपके धन की कितने अच्छे साधन बनेंगे, धन में बढ़ोतरी होगी, धन में वृद्धि होगी और आपकी बरकत बढ़ती चली जाएगी, यानी कि उसको अट्रैक्शन मिलेगी, धन धन को अट्रैक्ट करेगा, तो इससे बढ़ोतरी होती चली जाएगी दोस्तों। तो ये अचूक उपाय है sharad poornima का, आप इसको ज़रूर कीजिएगा और खीर का प्रसाद बांटिए, सुई में धागा ज़रूर डालिए और चांदनी रात में हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा बैठिए, चाहे आधा घंटा एक घंटा, जितना भी आप बैठ सकते हैं। उन पावरफुल किरणों से आपको स्नान करना चाहिए, यानी कि बैठ करके उनका आनंद भी लेना चाहिए, प्रार्थना भी करनी चाहिए चंद्रदेव से, कोई भी इच्छा हो तो वो भी कहनी चाहिए। तो दोस्तों कहते हैं कि sharad poornima की चांदनी रात में बैठने से आपकी ऊर्जा में बदलाव होता है, आपके मन में पॉजिटिविटी आती है, आपकी नेगेटिविटी दूर भागती है, क्योंकि पूरी धरती को तो प्रकाशित करती है, आपके मन को भी प्रकाशित करेगी sharad poornima की चांदनी रात और उसकी रोशनी। तो दोस्तों आज का उपाय यही है और अगर आप इस उपाय को करते हैं तो इसके आपको बहुत अच्छे लाभ मिलेंगे। आज का वीडियो अगर पसंद आया हो, आपको अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.